नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1 Live पे। पंजाब में शुक्रवार को भारी बारिश की चेतावनी दी गई। मौसम विभाग ने बारिश और 40 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से चलने वाली हवाओं को देखते हुए राज्य भर में शुक्रवार को ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया। विभाग ने लोगों को हिदायत दी है कि मौसम के हालात को देखकर ही घर से बाहर निकले। चंडीगढ़ मौसम विभाग ने कहा है कि पंजाब में अगले तीन दिन तक हल्की और मध्यम बारिश का दौर जारी रहेगा। शुक्रवार के लिए भी मौसम विभाग ने जारी किए बुलेटिन में भारी बारिश की चेतावनी दी है। विभाग का कहना है कि पंजाब के माझा, दोआबा, पश्चिम मालवा और पूर्वी मालवा के अंतर्गत आने वाले जिलों में भारी बारिश को देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। शनिवार, रविवार और सोमवार के लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। हिमाचल प्रदेश में भी प्री मॉनसून ने दस्तक दे दी है। शुक्रवार की सुबह हिमाचल में बारिश हुई, जिससे मौसम में भी ठंडक बढ़ गई। मौसम विभाग के अनुसार हिमाचल प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ और प्री मॉनसून पूरी तरह सक्रिय है। प्रदेश में बारिश के कारण तापमान में हल्की गिरावट भी दर्ज की गई है। ऊना का अधिकतम तापमान 44 डिग्री सेल्सियस से गिरकर 38 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। प्रदेश के अन्य शहरों के तापमान में भी हल्की गिरावट आई है। कृषि और बागवानी की पैदावार के लिए बारिश अच्छी मानी जा रही है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने 20 जून तक प्रदेश में मौसम खराब बने रहने का पूर्वानुमान जताया है और भारी बारिश के साथ ही अंधड़ का येलो अलर्ट भी जारी किया है। N1 Live की एक खास रिपोर्ट।